हेलो फ्रेंड्स आपको पता है एक रॉकेट स्पेस तक का सफर कैसे पूरा करता है हम देखते हैं high velocity exhaust gases रॉकेट से बाहर निकलती रहती है यह gases एक large force जिससे thrust कहते हैं वो रॉकेट पर apply करती है जिससे रॉकेट travel करता है आईए इस तरह की कुछ और examples को analyze करते हैं एक चिडिया आसमान में उडान भरने के लिए अपने पंखों से हवा को नीचे के और push करती है बिल्कुल उसी तरह एक swimmer आगे बढ़ने के लिए पानी को पीछे के और push करता है तो इन example से आपको समझ में तो आही गया होगा कि हम Newton के third law of motion की बात कर रहे है जिसके according for every force in nature there is always an equal and opposite reaction force acting on the other body तो आपको इस action reaction couple का कोई और example याद आ रहा है मुझे comment करके ज़रूर बताएं झाल